Hey guys, आप वेरी गुड वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं Riya Rathore एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC Wallah ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। सुबह के सात बज रहे हैं और आज हम लोगों को जो करना है वो APRIL Month का करंट अफेयर करना है, ठीक है। तो शुरू करें आज का session. हाँ जी, मैं देखना चाहूँ बहुत सारे लोग ऑलरेडी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जैसे बैदही है, शांति है, मासूम है, प्रेम पांडे है, नेत्रपाल है, अ, मनन है, विजय सिंह रावत है, इसके अलावा जैसे कि निगम है, अंशिका है, अ, प्रीति भी है, अंजलि भी है, सोनम भी है, जूही भी है, सौरभ भी है, ठीक है। तो भाई जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी का स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है। तो शुरू करें आज का session, शुरू करें, शुरू करें, शुरू करें। हाँ जी, तो स्टार्ट करते हैं। बहुत प्यारा सा session होने वाला है, इत्मीनान से बैठिएगा और क्वेश्चंस के आंसर करने की जो है वो कोशिश करिएगा, ठीक। शुरू कर देते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। अब तो खैर फाइनली अब ये यहाँ के बन ही गए हैं, ठीक है, तो अब तो क्या ही कार्यवाहक बोलना। तो बात हो रही है केंद्र सरकार द्वारा न्यायमूर्ति टी एस शिवगणम को इकतीस मार्च से इकतीस, अ, इकतीस मार्च से किस न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में अपॉइंट किया है। यानी अब तो फिलहाल ये कार्यवाहक नहीं है, अब तो ये फाइनल बन चुके हैं। सर पेन कहाँ है? हाँ, अब तो ये फाइनल बन चुके हैं, कार्यवाहक नहीं है, ठीक है। टी एस शिवगणम, शिव शिव शिवगणम, ठीक। चलिए, तो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हम लोगों का क्या बनेगा भाई? करेक्ट आंसर बनेगा हम लोगों का कलकत्ता हाईकोर्ट। जितने लोगों का आंसर आ चुका है, यानी कि मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका ए है ना, हाँ जी, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा nine six ninety six percent voting के साथ। और इसमें पहले नंबर पर जो है वो है सुविज्ञा, सेकंड पर विजय है, थर्ड पर जो है वो नेत्रपाल। मैंने कहा था कि अब से हम कोशिश करेंगे कि आज हम थर्टी सेकेंड के अंदर क्वेश्चंस को जो है वो काउंट करें, है ना, विद इन थर्टी सेकेंड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम ये किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। यानी कि हम क्या करने वाले हैं, हम झीलों को डेवलप करने वाले हैं। तो झीलों को डेवलप करने के लिए जो एक प्रोग्राम शुरू किया गया है जिसका नाम है लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम, और ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो भाई तल, अ, तेलंगाना है, तमिलनाडु है, हरियाणा है, या फिर मैं बात करूँ केरला, ठीक है। लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम, और लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू किया गया था किसके द्वारा? तेलंगाना। पक्का ऑलमोस्ट सबका आंसर आ चुका है भाई, जितने लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए के साथ मैं बात करूं नाइन सिक्स नाइन्टी सिक्स परसेंट के साथ, पहले पर जो है वो है सौरभ, दूसरे पर है अभिनय, थर्ड पर है इमली, फोर्थ पर है श्रेया, फिफ्थ पर है मंजूर और सिक्स पर है विजय, ठीक है। और ओवरऑल रैंकिंग भी आपको देखने को मिलेगी, आप आंसर करते रहें, ठीक। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि Arton Capital global passport index 2023 में भारत की व्यक्तिगत पासपोर्ट रैंकिंग जो है ये क्या है? अगर हम व्यक्तिगत रैंकिंग की बात करें तो भारत की जो व्यक्तिगत रैंकिंग है वो क्या है? 85 है, 120 है, 135 है या 144, यानी कि 144।
ठीक है, इन्होंने व्यक्तिगत बोला है ना, तो व्यक्तिगत की अगर मैं बात करूं तो eight five, eighty five, one twenty, one thirty five या फिर मैं बात करूं वन फोर्टी फोर। हाँ जी, पक्का। चलिए, तो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा भाई? One four four, one forty four, five eight, fifty eight percent के साथ, जिसमें से पहले पर है सिमरन, सेकंड पर है श्रेया, थर्ड पर हो जाएगी सुविज्ञा और फोर्थ पर हो जाते हैं कौन? तो भाई फोर्थ पर हो जाएंगे इमली। ठीक है, हाँ, कुल मिलाकर के आज इमली जो है वो कॉन्टिन्यूअस आंसर जो है वो कर रही है। ठीक है, 85 नहीं होगा, आंसर आपका क्या बनेगा? One four four, one forty four. ठीक है, हाँ जी, अगर हम इंडिविजुअल की बात करने की कोशिश करें तो भाई इंडिया की रैंकिंग कितनी है? One four four, one forty four. और वैसे अगर आप बात करने की कोशिश करते हैं भाई ग्लोबल पासपोर्ट पावर रैंक की बात करोगे तो सेवन वन सेवेंटी वन। ठीक है, एक क्वेश्चन और आपकी स्क्रीन पर है, ध्यान से देखिएगा। ट्रांसजेंडर द्वारा सामना किए जाने वाले भेदभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर डे ऑफ विजिबिलिटी ये मनाया जाता है और हर साल इसको कब मनाते हैं? ठीक है बेटा, पोल में कुछ नहीं करना, आपको ऑप्शन देना है, ए ठीक है, बी ठीक है, सी ठीक है, डी ठीक है, है ना। आपको option A B C D के तौर पर जो है वो चीज़ों को करना है। ए ठीक है, बी ठीक है, सी ठीक है या डी ठीक है। ठीक है, आंसर आ चुका होगा आप में से सभी का, बिल्कुल इकतीस मार्च पक्का। ऑप्शन की मैं बात करूं इकतीस मार्च, बेटा तीस मार्च कौन दे रहा है? ऑलमोस्ट जितने लोग आंसर दे रहे हैं वो थर्टी मार्च दे रहे हैं, ऐसा कैसे है ना। आंसर हमारा क्या बनेगा? तो आंसर हमारा बनेगा इकतीस मार्च। ठीक, three three thirty three percent के साथ। देखो तीस मार्च को तो राजस्थान अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट करता है ना, तीस मार्च को। ठीक है, हाँ जी, तीस मार्च को राजस्थान अपना स्थापना दिवस मनाता है। ये बी वाले जो हैं वो सब गलत है। श्रेया पहले पर है, तेजस्विनी दूसरे पर है, विजय थर्ड पर है और जूही फोर्थ पर है, मासूम जो है वो फिफ्थ पर है। ठीक है, ओवरऑल भी आप लोगों को दिखेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम अनिल अग्रवाल के नाम पर रखा जा रहा है और ये जो स्टेडियम बन रहा है ये बन कहाँ रहा है? ठीक है, मतलब मैं ये कहना चाहूँ कि भाई तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है, विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये कहाँ पर बनने जा रहा है? तो अहमदाबाद है, जयपुर है, कोलकाता है या फिर मैं बात करने की कोशिश करूँ तो रायपुर। हाँ जी, तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। आंसर ऑलमोस्ट सबका आ चुका है। ऑप्शन की बात करूं तो बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, nine six ninety six percent के साथ। पहले पर है श्रेया, दूसरे पर है सुविज्ञा, तीसरे पर है अंजलि और उसके बाद है विजय। ठीक है, विजय के बाद हो जाएंगे मंजूर और उसके बाद है इमली। लास्ट देखना चाहें तो पूनम जो है वो लास्ट पर है। भाई आज परफॉर्म नहीं कर रहे हैं आप लोग, ऐसा कैसे? आप ही की जिद थी कि मैम ये लेकर आओ, अप्रैल मंथ करंट अफेयर कराओ, अप्रैल मंथ करंट अफेयर कराओ।
अगला क्वेश्चन क्या रहा है, नंदी हिल्स को मिलेगा इको फ्रेंडली रोपवे, और ये जो नंदी हिल्स आपको देखने को मिलती हैं ये कहाँ पर देखने को मिलेंगी? ठीक है, हाँ जी, जरा आंसर करो भाई। नंदी हिल्स को जो है वो इको फ्रेंडली रोपवे मिलने जा रहा है, और ये जो नंदी हिल्स है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगी? तो कर्नाटक है, उत्तराखंड है, आंध्र प्रदेश है या फिर तमिलनाडु। थर्टी सेकेंड समाप्त। ठीक, करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? ये मिलेंगी आपको कर्नाटक में। ठीक है, सिक्स नाइन सिक्सटी नाइन परसेंट के साथ, और पहले पर है मंजूर, दूसरे पर है विजय है, थर्ड पर है कमला। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन तो बड़ा आसान है, इसका आंसर करें आप सारे के सारे। क्वेश्चन क्या रहा है कि देश के पहले अर्बन ट्रांसपोर्ट रोपवे का निर्माण किस शहर में हुआ है जिसका शिलान्यास पीएम मोदी ने किया है? देखो, मैं आप लोगों को बताया था कि जैसे आप ये बोल सकते हैं कि जो रोड ट्रैफिक होता है उसको कम करने के लिए, ठीक है, रोपवे सर्विस को जो है वो शुरू किया गया। और रोपवे सर्विस को कहाँ पर शुरू किया गया है? वाराणसी है, श्रीनगर है, भोपाल है या कोल्लम है। हालांकि रोपवे सर्विस को शुरू करने वाला ये भारत का पहला शहर बना है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? हाँ जी बिल्कुल, तो जितने लोगों का आंसर आ चुका है वाराणसी, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, एट सिक्स एटी सिक्स परसेंट के साथ। पहले नंबर पर ब्यूटीफुल थॉट है, सेकंड पर शांति है और थर्ड पर जो हो जाएंगे वो हो जाती हैं सोनम। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा फटाफट से भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि सरदार पटेल ने जयपुर में मार्च 1949 को एक समारोह में वृद्ध राजस्थान का उद्घाटन किया है। राजस्थान जो अपना फाउंडेशन डे मनाता है ये कब मनाता है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं राजस्थान अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? 28 मार्च है, 29 मार्च है, 30 मार्च है, या फिर मैं बात करूँ थ्री वन थर्टी वन, है ना? हाँ जी, 2.93 किलोमीटर डिस्टेंस है, बिल्कुल एकदम ठीक कहा आपने। चलिए, तो राजस्थान जो अपना स्थापना दिवस मनाता है वो मनाता है 30 मार्च, थ्री जीरो थर्टी, है ना, थ्री जीरो थर्टी। ओ भाई 28 मार्च किसने आंसर करा? हाँ मतलब लाइक 28 मार्च किसने आंसर किया? हाँ 28 मार्च इसमें से कौन है जिसने आंसर किया है? बेटा अभी जस्ट कुछ देर पहले आपको बताया है, है ना। श्रेया है, कमला है, विजय है, अंजलि है, मासूम है, सुविज्ञा है, प्रेम है, अंशिका है, नेहा है, कनिका है, मंजूर है। भाई ये तो पूरी की पूरी लड़कियां ही हैं। लड़कों क्या कर रहे हो तुम सारे के सारे? हर क्वेश्चन का आंसर गलत है। अरे वाह, जरा इसको देखो, बात हो रही है किसको लेकर के? G twenty disaster risk reduction working group की बैठक 30 मार्च 2023 में आयोजित करी गई और ये कहाँ पर करी गई है? हाँ जी, डिजास्टर रिस्क इंडेक्स मीटिंग।
चलो बिल्कुल भाई, G twenty disaster risk reduction working group की पहली बैठक 30 मार्च 2023 से आयोजित की गई है और ये गांधीनगर है, जयपुर है, चंडीगढ़ है या फिर मैं बात करूँ रायपुर। ये क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा नहीं था क्योंकि हमने जी ट्वेंटी को तो ऐसा लग रहा है जैसे छोड़ दिया था, है ना, बच्चों ने दिलचस्पी नहीं दिखाई और फिर जी ट्वेंटी इन्होंने कभी कराई नहीं, ठीक। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा, गांधीनगर, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है नाइन वन नाइन्टी वन परसेंट के साथ। और पहले नंबर पर है संजय, दूसरे पर है विजय, थर्ड पर है अंजलि, फोर्थ पर है सुविज्ञा, फिफ्थ पर है गौतम, ठीक है। लास्ट चले, लास्ट में कौन होगा, नेत्रपाल जो है वो लास्ट पर है, नेहा लास्ट से सेकंड है, नारायण लास्ट से थर्ड है। बोलो नारायण नारायण। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा भारतीय रेलवे ने किस राज्य में रेल नेटवर्क का हंड्रेड परसेंट विद्युतीकरण कर लिया है? कुल मिलाकर के अगर मैं आपसे ये कहूँ, कल से सेम प्रॉब्लम पहले दे रहा हूँ, नहीं ले रहा है बेटा, कोई बात नहीं, मैं क्या कहती हूँ, हार क्यों मान के बैठ जाते हो हर चीज़ को लेकर के। आज आप सोच भी नहीं सकते कि मैं कहाँ से क्लास ले रही हूँ, ठीक है, जहाँ पर सिर्फ ओनली एक फैन काम कर रहा है और वो भी पूरा कमरा बहुत हीट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ऑफिस आज बंद था क्योंकि आज संडे है। लेकिन मैंने कहा कि भाई क्लास तो मुझे लेनी ही लेनी है अपनी, ठीक है। मैंने बहुत टाइम से बोला था स्टूडेंट्स को कि नहीं APRIL Month का करंट अफेयर मुझे इन्हें कराना है। तो हर समस्या का एक समाधान होता है, ठीक है। बात यह है कि हम ढूंढना नहीं चाहते समाधान। छोटी सी बात पे हम मुंह फुला लेते हैं, छोटी छोटी बातों से हम लोग घबरा जाते हैं, छोटी छोटी बातों से हम लोग परेशान हो जाते हैं। खैर कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। तो रिसेंट की अगर मैं बात करूं तो भाई रिसेंट की अगर मैं बात करूं तो हरियाणा हमारा क्या बनेगा, एकदम करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल ठीक है, हरियाणा। Three eight thirty eight percent लोगों का आंसर ठीक है, जिसमें से मंजूर है, श्रेया है, कमला है, विनय है, विजय है, गौतम है, जूही है, हरीश है, है ना। इसके अलावा सोनम है, प्रीति है, सौरभ है, जूही है। देखो अब फिर तुम कहते हो मैम आप लड़कियों की साइड लेते हो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बिहार और उड़ीसा जो अपना फाउंडेशन डे मनाते हैं, मतलब बिहार व बिहार व उड़ीसा प्रांत से अलग एक उड़ीसा राज्य का जो गठन किया गया है ये कब किया गया है, यानी उड़ीसा अपना फाउंडेशन डे मनाता है या फिर हम ये कह सकते हैं कि उड़ीसा अपना स्थापना दिवस जो मनाता है वो कब मनाता है। उत्कल, उत्कल, उत्कल। एक अप्रैल 1935 को, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1936 को, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1937 को या फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1940 को। तो भाई एक अप्रैल उन्नीस सौ, एक अप्रैल, एक अप्रैल, एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस पक्का। ऑलमोस्ट जितने लोगों का आंसर आ रहा है एक बार फिर सोच लो, 1935 में कुछ और हुआ था, ठीक है, 1935 में कुछ और हुआ था, तो आंसर आपका क्या बनेगा, ऑप्शन बी एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस, सेवन सेवन सेवेंटी सेवन परसेंट के साथ। निमिषा पहले पर है, अमृत सेकंड पर है, विजय थर्ड पर है, गौतम फोर्थ पर है, पीयूष फिफ्थ पर है, सौरभ सिक्स पर है, तेजस्विनी सेवन्थ पर है, श्रेया एट्थ पर है, एकांश नाइन्थ पर है, सुविज्ञा टेंथ पर है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, बात हो रही है कि भारत के केंद्रीय बैंक यानी इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है जिसका नाम है आरबीआई, और आरबीआई की जो स्थापना करी गई है वो करी गई है, इसका जो एक्ट था वो 1934 का था, ठीक है। आरबीआई का एक्ट कब का है? 1934 का। लेकिन आरबीआई की जो स्थापना करी गई है ये कब करी गई है? तो first of April 1934, first of April 1935, first of April 1936, first of January 1949। First of January 1949 को इसका नेशनलाइजेशन होता है। नेशनलाइजेशन का मतलब होता है इसका राष्ट्रीयकरण होगा, इसका राष्ट्रीयकरण होगा फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949 को। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? Option B, first of April 1935। हाँ जी, एट नाइन एटी नाइन परसेंट के साथ, जिसमें से पहले नंबर पर जो है वो है विदुषी, सेकंड पर है सुविज्ञा, थर्ड पर है अमृत और फोर्थ पर जो हो जाते हैं वो हो जाती है मंजूर। ठीक, चलो भाई चलो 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 अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन भी अपने आप में अच्छा है। क्वेश्चन कह रहा है द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सिलिनेक्स का 2023 में कौन सा एडिशन है जो आयोजित किया गया है? एट्थ है, नाइन्थ है, टेंथ है, या फिर मैं बात करूँ ट्वेल्थ है। देखो एक होता है सिम्बेक्स, और जब हम सिम्बेक्स की बात करते हैं तो ये होता है सिंगापुर के साथ, ठीक है। सिम्बेक्स की अगर हम बात करेंगे भाई ये ठीक है, जब हम सिम्बेक्स की बात करेंगे, सिम्बेक्स सिम्बेक्स सिम्बेक्स, तो ये किसके साथ होगा? तो सिम्बेक्स होगा आपका सिंगापुर के साथ। लेकिन जब हम सिलिनेक्स की बात करते हैं तो ये हमारा किसके साथ होता है? श्रीलंका के साथ। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? इसका टेंथ वाला एडिशन था, ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, seven nine seventy nine percent के साथ। और पहले पर है सुविज्ञा, सेकंड पर है अंजलि, थर्ड पर है मंजूर और फोर्थ पर है तेजस्विनी। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई। हाँ, विद इन थर्टी सेकेंड के अंदर आंसर देने की कोशिश करो, हैबिट बनाएंगे तभी तो बनेगी। अच्छा, क्वेश्चन कह रहा है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया गया है और ये कहाँ पर किया गया है? हाँ चलो बिल्कुल भाई, बात हो रही है स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब की, तो इसका उद्घाटन जो किया गया ये कहाँ पर किया गया है? हाँ जी भाई, करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? हरियाणा, कर्नाटक, गुजरात, जम्मू कश्मीर। ऑलमोस्ट हर किसी का आंसर आ चुका है भाई, जिनका आंसर आ चुका है option C seven eight seventy eight percent के साथ। निवेदिता पहले नंबर पर है, पंकज सेकंड नंबर पर है, श्रेया थर्ड पर है, विजय सिंह रावत जो है ये फोर्थ पर है। ठीक, इसके अलावा जैसे तेजस्विनी की अगर मैं बात करूं तो तेजस्विनी ये सेवेंथ पर है। ठीक है, तो इतना याद रखिएगा, स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब की अगर हम बात करते हैं, स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब, ठीक है, आंसर आपका क्या बनेगा? तो आंसर आपका बनेगा गुजरात।
ठीक, अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, अगला, अरे वाह ये क्वेश्चन अच्छा है। क्वेश्चन कह रहा है तुर्की की संसद द्वारा आवेदन को मंजूरी देने के बाद फिनलैंड नाटो का मेंबर बन जाएगा और फिनलैंड जो नाटो का है ये कौन सा मेंबर बनेगा? तो जब हम फिनलैंड की बात करते हैं तो फिनलैंड नाटो का कौन सा मेंबर बनेगा? तो ट्वेंटी नाइन्थ है, थर्टी है, थर्टी वन है या फिर थर्टी टू है। अगर आप जो थर्टी आंसर दोगे तो आपको ये बताना पड़ेगा तीसवा कौन सा मेंबर बना है। अगर आप इकतीस दोगे तो सीधी सी बात है आप बच जाओगे। तो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन सी थर्टी फर्स्ट बनेगा। अच्छा जरा ये बताओ तीसवा जो मेंबर बना था वो कौन बना? भाई इसका आंसर हंड्रेड परसेंट सही आया है सबका, मतलब आप सबको पता था पहले से, ठीक है। हाँ जी, तो अगर मैं बात करूं तुर्की की संसद द्वारा आवेदन को मंजूरी देने के बाद फिनलैंड नाटो का कौन सा सदस्य बन गया? Three one thirty one. Pankaj पहले पर है, सुविज्ञा सेकंड पर है, मंजूर थर्ड पर है, सौरभ फोर्थ पर है, अमृत फिफ्थ पर है, मनन सिक्स्थ पर है, गौतम सेवन्थ पर है, संजय जो है वो एट्थ पर है, तेजस्विनी नाइन्थ पर है और श्रेया जो है वो टेंथ पर है। लास्ट में मैं देखूं तो अंशु, अरे वाह, सबके सबका आंसर सही आना मतलब ये तो बड़ी बात है अपने लिए। अच्छा अगला क्वेश्चन देखिएगा, पथश्री रास्ताश्री प्रोजेक्ट को किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तमिलनाडु के द्वारा, तेलंगाना के द्वारा, आंध्र प्रदेश के द्वारा या वेस्ट बंगाल के द्वारा? पथश्री रास्ताश्री, ठीक है, मतलब कि हम ये बोल सकते हैं कि गांवों को शहरों के साथ जोड़ा जाएगा, गांव की कनेक्टिविटी जो है वो बनाई जाएगी शहरों तक, ठीक है। और ये कहाँ पर शुरू किया गया है? Tamil Nadu, Telangana, Andhra Pradesh, West Bengal, the one and only दीदी की सरकार, ठीक है। हाँ जी, तो आंसर आपका क्या बनेगा? Pathshri Rastashree, option D will be बिल्कुल correct answer. Nine three ninety three percent के साथ पहले पर संजय है, दूसरे पर श्रेया है, तीसरे पर सौरभ है, फोर्थ पर अंकिता है, फिफ्थ पर विजय है, सिक्स्थ पर निमिषा है, सेवन्थ पर गौतम है और थर्ड पर कमला, एट्थ पर कमला है और नाइन्थ पर अंजलि है और टेंथ पर जो है वो अमृत है, ठीक। हाँ जी, पथश्री रास्ताश्री वेस्ट बंगाल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है साहित्य अकादमी विजेता सारा थॉमस का निधन हो गया और सारा थॉमस जो बिलोंग करती थी ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? हाँ जी, क्वेश्चन कह रहा है कि साहित्य अकादमी विजेता सारा थॉमस का निधन हो गया है, सारा थॉमस का जो संबंध है वो किस स्टेट से है? तो केरला है, असम है, महाराष्ट्र है या फिर बात करते हैं हम राजस्थान। सारा थॉमस, सारा थॉमस और सारा थॉमस जो बिलोंग करती हैं ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? ऑलमोस्ट हर किसी का आंसर आ चुका है भाई, जितने लोग का आंसर कर चुके हैं मैम केरला, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, एट सेवन एटी सेवन परसेंट के साथ। और सोचो इसमें भी पहले नंबर पर किसका नाम होगा? सुविज्ञा का। अरे वाह, मंजूर देखो कोशिश करती रहती है, करती रहती है। मैंने इस, इनकी एक आदत बहुत अच्छी देखी है, कभी मुंह नहीं बनाती, सबसे अच्छी बात है, है ना। बहुत सारे बच्चे हैं जैसे अंजलि निगम हो गई, एक अंजलि सिंपल है, एक सुविज्ञा है, है ना, एक बच्ची और है शायद मेरे ख्याल से निमिषा करके, है ना। निमिषा के अलावा जैसे ये मंजूर भी है, है ना, एक और है मुझे नाम याद नहीं है। तो ये लोग सिर्फ पढ़ने पे ध्यान देते हैं, मतलब ये मुंह वुह नहीं बनाते ना, गुस्सा नहीं होते ये।
ठीक है, मैं शायद नाम भूल गई उनका, मुझे आ, वैसे हमेशा नाम याद रहता है। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? केरला बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है। हाँ चलिए, तो आंसर हमारा क्या बनेगा भाई? आंसर सुविज्ञा लड़का है मैम। अच्छा लड़का है भाई, sorry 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 sorry, it's my mistake. अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि जी ट्वेंटी की दूसरी टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की जो बैठक है एक से तीन अप्रैल 2023 को, ये कहाँ पर हुई है? टूरिज्म की जो मीटिंग है ये कहाँ पर हुई है? Okay okay okay, G twenty की टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग है एक से लेकर के तीन अप्रैल तक, और ये आयोजित करी गई है कहाँ पर भाई? सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल है, कोट्टयम केरला है, नागपुर महाराष्ट्र है, रण ऑफ कच्छ कहाँ पर मिलेगा आपको? तो ये मिलेगा गुजरात। तो ऑलमोस्ट सबका आंसर आ गया है भाई, ऑप्शन बी सिलीगुड़ी। चलिए एट टू एटी टू परसेंट के साथ पहले पर हर्ष है, सेकंड पर विदुषी है, थर्ड पर सौरभ है, अ, अपर्णा, हाँ याद आ गया अपर्णा, ठीक है। थर्ड पर जो है वो सौरभ है, फिर प्रीति है, सुविज्ञा है, श्रेया है, इमली है, रीना रानी है, मंजूर है, गौतम है, ठीक है। ये है टॉप टेन, तुम्हारे टॉप टेन के नाम भी ले लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उनतीस मार्च 2023 को किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय यूनियन भौगोलिक संकेत मिला है? वैसे अगर मैं बात करूं, अच्छा सुविज्ञा भी मैम लड़की समझ ही तारीफ कर दी, अच्छा सुविज्ञा भी लड़की है भाई, मैं नाम नहीं समझ पाती मुझे, और वैसे भी रीजनिंग ये कहता है कि आप नेम से किसी का जेंडर डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ ऑलरेडी रीजनिंग ये कहती है कि नेम से आप किसी का क्या नहीं डिसाइड कर सकते, आप किसी का जेंडर जो है वो डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक। चलिए तो आंसर हमारा क्या बनेगा इसमें से भाई? हिमा, हिमाचल प्रदेश की उत्तराखंड? हिमाचल, ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश, eight five eighty five percent के साथ, जिसमें से पहले पर हर्ष है, दूसरे पर श्रेया है, थर्ड पर सौरभ है, फिर अंकिता है, पीयूष है, सौरभ है, ठीक है, गौतम है, तेजस्विनी है, राजेंद्र है, विदुषी है, अमृत है, मंजूर है, रीना है, कनिका है, संजय है, ठीक है, संजय है कि सुजॉय है भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है राष्ट्रीय समुद्री सप्ताह 2023 का आयोजन किया गया, ये कब से कब तक मनाया गया है? नेशनल मैरीटाइम वीक 2023, ठीक है भाई तुम लोग पढ़ लो, है ना, जेंडर छोड़ो, तुम लोग पढ़ लो, नहीं तो हम बहुत मारेंगे, ठीक है। हाँ जी, जेंडर छोड़ो, पढ़ाई करो भाई। राष्ट्रीय समुद्री सप्ताह 2023 जो मनाया गया ये कब तक, कब से कब तक मनाया गया? सबका गलत है, टोटल गलत है भाई, टोटल जनता का आंसर गलत है, टोटल लोगों का आंसर, आंसर बनेगा ऑप्शन ए, है ना। 30 मार्च से लेकर के हम लोगों ने सेलिब्रेट किया है फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, है ना। केवल 10% है, 10% में श्रेया है, विजय है, धीरेना और डॉली है, केवल ये चार बच्चे हैं, है ना। दस परसेंट में केवल और केवल ये चार बच्चे हैं, बाकी तारीफ उनकी है जो सेवेंटी सिक्स परसेंट गए हैं ऑप्शन सी के साथ। पता नहीं क्यों, रीज़न इसका समझ नहीं आएगा अभी मुझे। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, क्वेश्चन हमसे कह रहा है नौसेना के नए उप प्रमुख का पदभार संभाला है और ये किन्होंने संभाला है? भाई याद रखेंगे जब हम बात करते हैं नौसेना, यानी कि अगर हम बात करें new chief of the navy, है ना। अच्छा एयर की जब हम बात करते हैं एयरफोर्स, तो एयरफोर्स एयरफोर्स के तो जो वाइस चीफ बने हैं वो तो एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह हो जाएंगे। अपने यहाँ जब हम आर्मी की बात करने की कोशिश करते हैं तो आंसर आता है आपका lieutenant general M V Suchindra Kumar. तो भाई इन्होंने नौसेना की बात करी है ना, नौसेना बोले तो भाई नेवी की बात करी है, तो आंसर क्या बनेगा? The one and only admiral Sanjay Jasjeet Singh. Option आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। और 75% लोगों का आंसर ऑलमोस्ट ठीक आया है, जिसमें से पहले पर सुविज्ञा है, सेकंड पर सौरभ है, थर्ड पर विदुषी है, फोर्थ पर जो है वो सौरभ और फिफ्थ पर है अमृत। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन देखो भाई। आज एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़े, आज लगभग सब क्वेश्चन उठा लाए हैं जितना हमको पता था। अच्छा क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि जी ट्वेंटी मुख्य विज्ञान सलाहकार गोलमेज की पहली बैठक कहाँ पर हुई है? राउंड टेबल की बात हो रही है, है ना, राउंड टेबल की बात हो रही है और ये कहाँ पर हुई है? बिल्कुल भाई, first meeting of G twenty chief science adviser round table meeting. तो रामनगर उत्तराखंड है, सोमनाथ गुजरात है, कोच्चि केरला है, बैंगलोर कर्नाटका है। The one and only answer क्या बनेगा? गलत है। जितने लोगों का आंसर आया है इसमें भी जितने लोगों का आंसर है सबका आंसर गलत है। ठीक है, ऑप्शन हमारा क्या बनेगा? ए बिल्कुल ठीक है, रामनगर उत्तराखंड। हैंग हो गया क्या? कोई बात नहीं, ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल ठीक है, सिक्स वन सिक्सटी वन परसेंट के साथ, जिसमें से पहले पर है हर्ष है, सेकंड पर है सुविज्ञा, थर्ड पर है गौतम और फोर्थ पर जो है वो है विदुषी और फिफ्थ पर है इमली। ठीक, हालांकि आंसर हर कोई कर रहा है बेटा, जो ईमानदारी से आंसर कर रहा है लास्ट में उनका नाम शो हो जाता है इसमें। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि साल 2023 के लिए मियामी ओपन का खिताब डैनियल मेदवेदेव ने जीता है और ये जो डैनियल मेदवेदेव है ये बिलोंग करते हैं कहाँ से? ठीक है, डैनियल मेदवेदेव, और डैनियल मेदवेदेव बिलोंग करते हैं रशिया से, अमेरिका से, स्पेन से या फिर बात करूँ सर्बिया से। हाँ जी भाई, डैनियल मेदवेदेव बिलोंग करते हैं कहाँ से? रशिया। ऑलमोस्ट आंसर आ चुका है सबका, बिल्कुल भाई रशिया ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। सेवन सेवन सेवेंटी सेवन परसेंट के साथ अंशु पहले पर है, राहुल सेकंड पर है, हर्ष थर्ड पर है, गौतम फोर्थ पर है, अंजलि फिफ्थ पर है, मंजूर सिक्स पर है, निमिषा, विदुषी, प्रेम, अंकिता, श्रेया।
पेन गिर गया, चलो कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा, इटली के जैननिक सिनर को इन्होंने जो है वो हराया था। बाकी विंबलडन की अगर मैं बात करूं तो पेट्रा क्वितोवा इसकी विनर बनी है और एलेना राइबाकिना इसकी क्या बनी है, रनर अप बनी है। इनका आंसर करो भाई, सलीम दुरानी। ठीक, बिल्कुल, सलीम दुरानी का निधन हो गया है। ये बीच में मिसिंग हुआ है क्या नंबर भाई, तेईस के बाद ये तो कमाल हो गया। खैर क्वेश्चन का आंसर करें आप सारे के सारे। सलीम दुरानी का अठासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। इनका जो संबंध है वो किससे हो जाएगा? तो भाई सलीम दुरानी, आंसर हमारा फुटबॉल है, क्रिकेट है, हॉकी है या फिर बैडमिंटन है? क्रिकेट, हाँ जी। इनका संबंध किससे होगा? इनका संबंध होगा क्रिकेट से, फाइव सिक्स फिफ्टी सिक्स परसेंट के साथ। सोविज्ञा है, कौशल है, ठीक है, बासु है, मंजूर है, सौरभ है, स्टडी पीडिया है, जूही है, कमला है, श्रेया है और उसके बाद हो जाएंगे गौतम। अच्छा, इन्होंने अपना नाम लिख दिया बेबिल गौतम, चलो ये भी अपने आप में अच्छी बात है। अच्छा ये क्वेश्चन देखो जरा, क्वेश्चन क्या रहा है, दूसरे G twenty employment working group की जो बैठक है गुवाहाटी असम में शुरू हुई है। पहली वाली जो मीटिंग है ये कहाँ पर हुई थी? अरे वाह, अब तक हम अपडेटेड चीज़ें पढ़ रहे थे, अब इनका कहना है कि आपको पहले वाली बतानी है, आपको पुरानी वाली जो है वो बतानी है। देखो दूसरी आ, दूसरी G twenty employment working group की बैठक ये गुवाहाटी असम में शुरू हुई है। पहली वाली कहाँ पर होती है? पक्का जोधपुर? हाँ, पहले वाली जो होती है वो कहाँ पर होती है? तो भाई पहले वाली होगी जोधपुर। ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एट जीरो एटी परसेंट के साथ पहले पर शांति है, दूसरे पर आज़ाद है, थर्ड पर गौरव है, फिफ्थ पर विकी है, फिर हर्ष है, सुविज्ञा है, सौरभ है, विदुषी है और हरिओम, और उसके बाद हो जाती है अपनी श्रेया। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कौन सा होने वाला है? अरे वाह, क्वेश्चन बाद में पढ़ेंगे, पोल पहले लगा देते हैं। क्वेश्चन कह रहा बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय रसद पोर्टल, या फिर मैं ये कहना चाहूँ national logistic portal Sagar Setu launch किया है। और सागर सेतु को जो लॉन्च किया गया है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? करा देंगे, करा देंगे, करा देंगे, है ना, सब कराया जाएगा, थोड़ा सा धीरज रखो, सब कराया जाएगा, ठीक, परेशान नहीं होना है, सब कराया जाएगा, ठीक। क्वेश्चन देखिएगा, तो भाई बात हो रही है किसको लेकर के, तो भाई बात हो रही है नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल। और जब हम लॉजिस्टिक पोर्टल की बात करते हैं तो Sarbananda Sonowal, the one and only Sarbananda Sonowal, option हमारा क्या बनेगा? डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, सर्बानंद सोनोवाल। अच्छा, किसी ने आंसर दिया है राजनाथ सिंह। बेटा राजनाथ सिंह वाले कौन है इसमें, है ना, जिन्होंने आंसर राजनाथ सिंह दिया है। आंसर हमारा क्या बनेगा? सर्बानंद सोनोवाल। हर्ष है, सुविज्ञा है, अमृत है, राजन है, बेबिल है, पीयूष है, अंजलि है। अच्छा, एक अंजलि श्री है, एक अंजलि पाल है, ठीक है, जूही है, नेत्रपाल है।
हाँ सोनोवाल पक्का है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, पोर्ट और शिपिंग है ना एंड वाटरवेज मिनिस्ट्री जो है वो है किसके पास? सोनोवाल के पास ही तो है, है ना, किसके पास है? सोनोवाल के पास ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या रहा है कि ऑटिज्म के बारे में जागरूकता बढ़ाना और विकलांगता से पीड़ित लोगों की स्वीकृति, समझ और समावेश को बढ़ावा देने के लिए विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस, या फिर हम बात करें भाई वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे जो सेलिब्रेट करते हैं, ये कब सेलिब्रेट करते हैं? फर्स्ट ऑफ अप्रैल को, सेकेंड ऑफ अप्रैल को, थर्ड ऑफ अप्रैल को, या फिर मैं बात करूँ तो फोर्थ ऑफ अप्रैल को, ठीक है, कब सेलिब्रेट करते हैं? <clears throat> चलिए तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा भाई? तो करेक्ट आंसर हम लोगों का बनेगा सेकेंड ऑफ अप्रैल, पक्का ऑप्शन बी। भाई ये फर्स्ट अप्रैल वाला कौन कौन है, जरा इनको पहले खड़ा करो, जो जो फर्स्ट अप्रैल आंसर किए हैं, है ना, ये जो फर्स्ट अप्रैल वाले हैं, हाँ ये जो फर्स्ट अप्रैल वाले हैं इन्हें पहले खड़ा करो, है ना, कान पकड़ के खड़ा करो इन्हें सबसे पहले। दो अप्रैल मैम, अप्रैल क्लियर है। अच्छा चलो देखो, बेबिल है, अंजलि है, सौरभ है, खुशी है, इसके अलावा जैसे कि आ, रीना है, विजय है, राजेंद्र है, धीरेन है, और कौन हो जाएंगे भाई? तो और हो जाती हैं सुविज्ञा। ठीक, आगे बढ़ने की कोशिश करें, सेकेंड ऑफ अप्रैल बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है। अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर तो कर ही दो कम से कम। चलो शुरू हो जाओ, क्वेश्चन का आंसर आपको करना है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है दक्षिण अफ्रीका की माउंट किलिमंजारो चोटी को किस राज्य की अंजलि शर्मा ने गद्दी रेशम या लुआंचड़ी पहन करके फतेह किया है? एक्चुअल में ये इनके यहाँ का ड्रेस है, ठीक है, जिस स्टेट से ये बिलोंग करती हैं तो उस स्टेट का ये ड्रेस है, तो वही ड्रेस पहन करके इन्होंने फतेह किया है भाई। हाँ जी, दक्षिण अफ्रीका की माउंट किलिमंजारो चोटी को फतेह किया। लद्दाख, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश। हाँ जी, ऑप्शन हमारा क्या बनेगा? डी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, हिमाचल प्रदेश। एक बार हम देख लेते हैं। <clears throat> एट जीरो एटी परसेंट के साथ हम लोग आगे बढ़ते हुए, जिसमें से पहले नंबर पर हो जाएंगे सुविज्ञा, सेकंड पर हो जाते हैं सौरभ, दूसरे पर है दुखी आत्मा, और फोर्थ पर विदुषी है, श्रेया है, कनिका है, अंजलि है, है ना, पीयूष है, प्रेम है, निमिषा है, और कौन हो जाते हैं? कमला यादव। ठीक, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अरे वाह, क्वेश्चन हमसे कह रहा है ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023, अरे ये अपने नाम किया है, द वन एंड ओनली एक ही पर्सन। हाँ जी, इनकी फोटो देखें, चलिए आंसर हम लोगों का क्या बनेगा? ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब अपने नाम किया है, किन्होंने अपने नाम किया है? दिख रहा है पोल की नहीं दिख रहा? हाँ, पोल शो हो रहा होगा। हाँ जी भाई बिल्कुल, आंसर आपका क्या बनेगा? The one and only Max Verstappen. क्या रहा मैम? Max Verstappen. Option C बिल्कुल करेक्ट आंसर है, एट सिक्स एटी सिक्स परसेंट के साथ। और पहले पर है हर्ष, सेकंड पर है सौरभ, थर्ड पर जो है वो है कनिका और फोर्थ पर है आजाद, फिफ्थ पर है श्रेया और सिक्स पर है विदुषी। कुल मिलाकर के आंसर ऑलमोस्ट सभी कर रहे हैं, एट्टी परसेंट तो एटलीस्ट आ ही रहा है आंसर। अच्छा ये क्वेश्चन देखिएगा, अच्छा tree cities of the world के रूप में वापस से चुना गया है और ये किसे चुना गया है? Tree cities of the world के रूप में चुना गया है और ये वापस से, वापस से नहीं इस बार चुना गया है। हाँ जी, tree cities of the world के रूप में चुना गया है। एक क्वेश्चन ऐसा करना, आज होमवर्क का नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ पर देंगे? होमवर्क में देंगे। मुंबई हैदराबाद जो लोग आंसर दे रहे हैं उसमें से वापस से एक बार सोच के थोड़ा सा विचार विमर्श करके आप इसका आंसर जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को हाल फिलहाल के लिए हम जाने देते हैं, ठीक है। हाँ, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर आप क्या करेंगे, आप पता करके आएंगे। इस पोल को कोई सीरियसली नहीं लेगा, ये पोल थोड़ा सा फेक। एक बच्चे का आंसर मुझे बिल्कुल ठीक दिखा बस केवल, है ना, तो इसका आंसर जो लगाते हैं वो कोई नहीं है। आप इसका आंसर होमवर्क में करेंगे, कमेंट सेशन में इस क्वेश्चन का आंसर करें। हाँ, क्वेश्चन देखिएगा, बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है ये किनको बनाया गया है? बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर पंकज त्रिपाठी हैं, है ना, मंजमा जोगती हैं, मैथिली ठाकुर हैं, या फिर बात करूं तेजस्विनी यादव। हाँ, इस समय काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में भी हैं और इस समय ये काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में भी है, चर्चा में भी हैं। और इनका नाम क्या हो जाएगा भाई? ठाकुर। हाँ जी, ऑप्शन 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 सी बिल्कुल ठीक है। सिक्स एट सिक्स, इसका आंसर भी गलत कैसे दिया भाई सबने? हाँ, मतलब मुझे थोड़ा सा ये समझ नहीं आया कि इस क्वेश्चन का आंसर भी सबने गलत दिया तो दिया कैसे, ठीक है। क्या ये पोल इस साइड आ सकता है, हमारी सारी समस्या ही सॉर्ट आउट हो जाए, या तो ये ऑप्शन उस साइड होते, है ना। नहीं आएगा वो, यहीं रुकेगा, है ना, आना ही नहीं चाहता वो। चलो आंसर आप लोगों का क्या बनेगा इसमें से? वैसे पहले पर जो है वो आंसर दुखी आत्मा ने दिया है, तीसरे पर जो है वो सुविग-, दूसरे पर सुविज्ञा है, और तीसरे की मैं बात करूं तो तीसरे पर हो जाएंगे हर्ष, ठीक। इसके बाद हो जाते हैं श्रेया, श्रेया के बाद सौरभ, सौरभ के बाद आजाद, ठीक। इतना हमारे लिए काफ़ी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, आसान क्वेश्चन था ये तो बहुत।
चलो क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की हीरक जयंती समारोह का उद्घाटन किया है। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएंगे कितने साल पर हीरक जयंती जो है वो मनाई जाती है। ठीक है, अगर मैं बात करने की कोशिश करूं तो भाई डायमंड जुबली, और डायमंड जुबली जो है ये कितने साल पर मनाई जाती है। ठीक है, चलिए, दिल्ली है, झारखंड है, कर्नाटक है या फिर राजस्थान है। तो ये तो आंसर सभी का ऑलमोस्ट जिनका दिल्ली आ चुका है करेक्ट आंसर है। जो लोग आंसर कर चुके हैं दिल्ली, जैसे eight one eighty one percent के साथ हर किसी का आंसर दिल्ली ही था। पहले पर जो है वो है हर्ष है, सेकंड पर सुविज्ञा है, थर्ड पर निमी है, फोर्थ पर विदुषी है, कनिका है। अच्छा, हर्ष को छोड़ दिया जाए तो लास्ट में जितने नाम है वो सब लड़कियों के हैं, है ना। सुविज्ञा, निम्मी, विदुषी, कनिका, श्रेया, है ना, शाहनवाज, अरे वाह, तेजस्विनी स्टडी है, है ना। उसके बाद निमिषा है। हाँ, seven five seventy five year पक्का, अरे गजब भाई, seven five seventy five year. अच्छा ये क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि रूस की पेट्रा क्वितोवा ने किस देश की एलेना राइबाकिना को हरा करके अपना तीसवां मियामी ओपन जीता है। ठीक, हाँ जी, क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि आ, बात हो रही है पेट्रा क्वितोवा, पेट्रो क्वितोवा जो है ये तो रशिया की है, ठीक है, ये तो रशिया की है, इन्होंने एलेना राइबाकिना को हराया है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है एलेना राइबाकिना कहाँ से बिलोंग करती है, जापान है, बेलारूस है, बेल्जियम है या कजाकिस्तान? कजाकिस्तान, बिल्कुल ऑप्शन हमारा क्या बनेगा, डी बिल्कुल ठीक है, कजाकिस्तान। हर्ष पहले पर है, संजय सेकंड पर है, सुविज्ञा थर्ड पर है और सौरभ की अगर मैं बात करूं तो सौरभ हो जाएंगे फोर्थ पर। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन अच्छा है, इसका आंसर करो आप, पोल मैं हटा देती हूँ। किन देशों की नौसेना ने अपना पहला पनडुब्बी रोधी अभ्यास का आयोजन किया है? मतलब कौन कौन सी कंट्रीज की जो नेवी है जिन्होंने अपना फर्स्ट एंटी सबमरीन एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट किया है। हाँ, इसमें आप थोड़ा सा समय लेकर के इसका क्या कर सकते हैं, आप आंसर कर सकते हैं। चलिए, जापान अमेरिका साउथ कोरिया है, इंडिया अमेरिका जापान है, कनाडा अमेरिका साउथ कोरिया है, इंडिया ब्राजील और साउथ अफ्रीका है। हाँ जी, बात हो रही है first anti submarine exercise conduct करी गई है किन किन देशों की नेवी के बीच में, तो जापान अमेरिका साउथ कोरिया है, इंडिया अमेरिका जापान है। तो आंसर हमारा क्या बनेगा भाई, option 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 A, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा, ऑप्शन ए। तो भाई आंसर हम लोग देख लेते हैं, सिक्स थ्री सिक्सटी थ्री परसेंट के साथ पहले पर जो है वो है राहुल, सेकंड पर है सुविज्ञा, थर्ड पर है हर्ष और फोर्थ पर है श्रेया, ठीक है, फिफ्थ पर है विदुषी, फिर है अमृत और फिर है बेबिल। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है मार्च 2023 में स्कूल चलें अभियान को फिर से शुरू किया गया। एक्चुअल में ना मार्च के लास्ट की बात है ये, है ना, तो इसलिए इसको अप्रैल में काउंट कर लिया गया है। मार्च के लास्ट की बात थी तो इस वजह से इसको अप्रैल में काउंट किया गया।
तो मार्च 2023 में स्कूल चले अभियान को फिर से शुरू किया गया है। राजस्थान है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, या फिर मैं बात करूँ मध्य प्रदेश, ठीक है। चलिए तो करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा भाई? अपना प्रदेश, सपनों का प्रदेश, उम्मीदों का प्रदेश, उत्तर प्रदेश बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सिक्स थ्री सिक्सटी थ्री परसेंट के साथ। पहले पर आज़ाद है, सेकंड पर श्रेया है, थर्ड पर निमिषा है, फोर्थ पर अमृत है, फिफ्थ पर विजय है, सिक्स पर बेबिल है, फिर महादेव है, फिर कौशल है, फिर मासूम है। ठीक है भाई, आसान आसान क्वेश्चंस हैं। अच्छा, हंड्रेड परसेंट आंसर इसका आ ही जाएगा इस बार, मुझे उम्मीद है। क्वेश्चन कह रहा है बनारसी पान, बनारसी लंगड़ा आम, रामनगर भट्टा तथा आदमचीनी चावल को जीआई टैग दिया गया है। ये उत्तर प्रदेश के जो अब जीआई टैगों की संख्या हो चुकी है यूपी में, वो कितनी हो चुकी है? ठीक है, दस साल के लिए वैलिड है। ठीक है, हाँ जी, दस साल के लिए वैलिड है। रिसेंट में बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनको जीआई टैग अभी दिया गया था। तो टोटल यूपी में इनकी संख्या कितनी हो गई है भाई? फोर फाइव फोर्टी फाइव। बिल्कुल भाई, ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, four five forty five, fifty five percent के साथ। खुशी पहले पर है, संजय सेकंड पर है, सुविज्ञा थर्ड पर है, सौरभ फोर्थ पर है, हर्ष फिफ्थ पर है, श्रेया सिक्स्थ पर है। ठीक है, बासु की अगर मैं बात करूं तो सेवन पर है, आज़ाद एट पर है, पीयूष है, फिर उसके बाद हो जाते हैं राजन साहू। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की बसहोली चित्रकारी को जीआई टैग मिला है? तो एक पेंटिंग है जिसका नाम है बसहोली पेंटिंग। ठीक है, हाँ, नाम तो वैसे भी नहीं आ रहा, नाम आने से कुछ भी नहीं होने का, मैं हमेशा आपसे यही कहती हूँ। यहाँ से आप अपनी परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि आप कितने सेकंड्स के अंदर क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो विद इन फाइव सेकेंड्स के अंदर आंसर दे रहे हैं, विद इन टू सेकेंड्स के अंदर आंसर दे, थर्टी सेकेंड का टाइम आपके पास है, तो अगर इसमें काउंट हो रहे हो तो भाई क्या गलत है विद इन थर्टी सेकेंड के अंदर। नाम तो वैसे भी मायने नहीं रखते, मैं तो हमेशा कहती हूँ भाई आप आंसर करें, आंसर मायने रखता है मेरे लिए। जम्मू कश्मीर ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, हाँ जी ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, Jammu Kashmir seven seven seventy seven percent के साथ। संजय पहली आत्मा, पहल, मैं कह रही संजय पहली आत्मा है बेटा, इसको नाम एडिट करो सबसे पहले, है ना, वरना ऑपरेशन ब्लॉक में अगला नाम तुम्हारा ही होने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले तो इसको चेंज करो, आगे से अगर ये आएगा तो मैं नहीं पढ़ने वाली। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरे पर सुविज्ञा है, थर्ड पर श्रेया है, सौरभ है, हर्ष है, विदुषी है, निमिषा है, कनिका है, सौरभ है, सौरभ के, और ये सौरभ को देखो बेटा, घर वाले सरकारी नौकरी के इंतजार में बैठे हैं, तुम नाम के आगे माफिया लगा के बैठे हो। ठीक है, तो हल्का सा थोड़ा सा सभ्यता जो है वो हल्की सी दिखाओ भाई कि हम कंपटीशन वाले हैं और हम आगे चल करके एक सरकारी नौकरी पाने वाले हैं। कहते हैं कि इंसान को जो बनना होता है वो उस चीज़ को पहले ही उस ज़िंदगी को जीने लगता है, लेकिन यहाँ देखो है ना, माफिया हमारे में आते हैं, इमली हमारे में आती है, ठीक है, भले ही नाम उसका इमली ना हो, है ना, आत्माएं हमारे में आती है, भूत प्रेत हमारे में आते हैं। तो जो आपको बनना है उसकी पर्सनैलिटी आपके अंदर पहले से दिखनी चाहिए, ठीक है। चलिए खैर छोड़िए, आप अपने नाम के आगे कुछ लगाइए, सब इंस्पेक्टर संजय या जो भी एक्स वाई जेड आपका एम है। अरे पंकज पोल शो नहीं होगी, जो तुम्हें ठीक लगे वो लगाओ, ऑप्शन ए बी सी डी है ना, पोल किसी को शो नहीं होगी, तुम्हारे अकॉर्डिंग जो ऑप्शन है, मैम ए ठीक है, बी ठीक है, सी ठीक है, डी ठीक है, आप ऑप्शन ए बी सी डी के तौर पे लगाओ। हाँ जो बनना है वो लगाओ अपने नाम के आगे, बस केवल नाटक नौटंकी करवा लो। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खनन कार्य सहायता दिवस के रूप में मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? मतलब मैम कुछ कहती नहीं तो कुछ भी तांडव करेंगे क्लास में ये लोग। चलिए आंसर कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस की अगर मैं बात करूं भाई, international day of mine awareness ये कब सेलिब्रेट होता है? तो first of April, second of April, third of April या फोर्थ ऑफ अप्रैल? भाई ये सेलिब्रेट होता है आपका फोर्थ ऑफ अप्रैल, यानी ऑप्शन हमारा क्या बनेगा, डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, फोर्थ ऑफ अप्रैल। बेबिल का आंसर ठीक है, विजय है, निखिल है, लेफ्टिनेंट है। देखो इन्होंने फिर भी लगाया, मैंने कुछ कहा इनसे? कुछ भी नहीं कहा मैंने इनसे, ठीक है। लेफ्टिनेंट के बाद महादेव है, मासूम है, अंजलि है, सोनम है, शमिता है, कौशल है, धीरेन है, शगुन है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। <clears throat> Okay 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 okay, question को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है टेंथ ऑफ अप्रैल से वेस्ट बंगाल के कलाईकुंडा हवाई अड्डे पर कोप इंडिया श्रृंखला के तहत किस देश के साथ युद्धाभ्यास आयोजित किया जाएगा? कुल मिलाकर एक एक्सरसाइज याद रखनी है जिसका नाम है कोप इंडिया, ठीक है, कोप इंडिया सीरीज। और ये हमारी किसके साथ होती है? अमेरिका के साथ, जापान के साथ, बांग्लादेश के साथ, या फिर मैं बात करूँ सिंगापुर के साथ, ठीक है। हाँ जी, तो बात हो रही है कोप इंडिया सीरीज की, अमेरिका है, जापान है, बांग्लादेश है या सिंगापुर है? भाई आंसर हमारा बनेगा अमेरिका। ऑप्शन आपका क्या है? ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, सिक्स सिक्स सिक्सटी सिक्स परसेंट के साथ। हरिओम पहले पर है, ठीक है। बिट्टी मिटा, पता नहीं क्या नाम है इनका, है ना, हंस दाहा बिट्टी मिटा, पता नहीं। सुविज्ञा है, हर्ष है, श्रेया है, विजय है, विदुषी है, बेबिल है, कमला है, प्रेम है, निमी है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, ये क्वेश्चन ऐसा है, इकलौता क्वेश्चन जो कभी ऐसा नहीं जाता जब सुबह वाली क्लास आए।
आंसर आपके मुंह से ऑटोमेटिक निकल आएगा। बात हो रही है साल आ, 2023 में प्रोजेक्ट टाइगर ने अपने 50 साल पूरे कर लिए हैं। बाघों की रक्षा और भारत में उनके संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने 1 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया है। और ये जो प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया ये कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो भाई प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया है कहाँ से? जिम कॉर्बेट से। हाँ, नींद में भी आंसर आ जाना चाहिए ma'am, Jim Corbett, Jim Corbett, Jim Corbett. इसमें भी सोचो लोगों को डाउट है। भाई जिन्हें डाउट है उनको एक बात बता दूं, हमारी डेली क्लास होती है, हमारी डेली क्लास होती है कब? सुबह सात बजे, morning seven A M, seven A M, ठीक है। तो प्लीज़ आप उसे क्या करें, आप प्लीज़ उसे ज्वाइन करें। जो लोग नहीं करते ये स्पेशली उनके लिए है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, आंसर हमारा क्या बन गया? ऑप्शन है। और पहले पर आंसर दिया है सुमित ने, सेकंड पर रीना है, थर्ड पर हर्ष है, फोर्थ पर सुविज्ञा है, फिफ्थ पर श्रेया है, ठीक है। आ, मैं यहाँ पर रोक लेती हूँ एक बार अपने आप को। आप ऐसा करो, एक बार आप लाइव पर आ जाओ, जितने लोग हैं आप एक बार लाइव सेशन में आ जाओ, ठीक। आपके में हाँ, एक बार आप ऐसा करो, उसमें जो रेड वाला जो बटन होता है उसमें लिखा होता है ना कि लाइव वाला सेशन, तो आप ऐसा करो, आप एक बार लाइव वाले सेशन में आ जाओ, लाइव वाले पर, ठीक है। फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ती हूँ, तो आप सबके सब अपडेट हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, फूफा गैंग से कौन कौन है? चलो ऑलमोस्ट आ गए होंगे सारे के सारे लाइव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। मैंने क्वेश्चन लगा दिया है, पोल मैंने आपके सामने रख दिया है। हाँ जी, समुद्री अर्थव्यवस्था के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए नेशनल मैरीटाइम डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, और ये कब सेलिब्रेट होता है? नेशनल मैरीटाइम डे, ठीक है, और ये कब सेलिब्रेट होता है? National maritime day second of April को, थर्ड ऑफ अप्रैल को, फोर्थ ऑफ अप्रैल को या फिफ्थ ऑफ अप्रैल को? तो नेशनल मैरीटाइम डे बेटा ज़्यादा नहीं चलेगा क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है तो क्लास कंटिन्यू कर पाना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। चलो तो आंसर हमारा क्या बनेगा? Fifth of April, option D बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फोर थ्री फोर्टी थ्री परसेंट के साथ गौतम पहले पर है, विजय सेकंड पर है, सोनम थर्ड पर है, कमला फोर्थ पर है, निखिल फिफ्थ पर है। रियर डेस्क सिचुएशन कुछ ऐसी है कि आप जितना मर्जी समझा लो मैम, हम ज़िंदगी में ना सुधरने के, हम घर वालों तक की नहीं सुनते तो हम आपकी कहाँ से सुन लेंगे, आप ये भी तो सोचो, है ना। हम घर वालों की नहीं सुनते तो हम अपनी कैसे सुन लेंगे, ठीक। ज़रा क्वेश्चन का आंसर करो। Ninth member of BRICS, BRICS का जो नाइन्थ वाला मेंबर बना है ये कौन सा देश बना है ना, ब्रिक ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक है ना। ब्रिक्स का जो बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसका जो नाइन्थ वाला मेंबर बना है इजिप्ट। अरे वाह, इजिप्ट इसका क्या बना है, इजिप्ट इसका नाइन्थ मेंबर बना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सूर्यांशु को लॉन्च किया गया है। भाई ये एक नाव है, टूरिस्ट बोट, और इस टूरिस्ट बोट का जो नाम दिया गया है, हाँ बिल्कुल रिकॉर्डेड देख सकते हैं भाई आप लोग, आप रिकॉर्डेड ही देखें, ठीक है। हाँ जी आप रिकॉर्डेड देख सकते हैं। देखो टूरिस्ट नाव सूर्यांशु को लॉन्च किया गया है केरला, कर्नाटका, असम या फिर मैं बात करूँ आंध्र प्रदेश, तो द वन एंड ओनली, हाँ जी आंसर आपका क्या बनेगा भाई, आंसर बनेगा आपका केरला। सूर्यांशु को कहाँ पे लॉन्च किया गया है, तो केरला, एट टू एटी टू परसेंट के साथ। पहले पर हर्ष है, सेकंड पर सुविज्ञा है, फिर निमिषा है, विजय है, नेहा है, प्रेम है, ठीक है, ठीक है मैम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फूड कॉन्क्लेव 2023 ये जो आयोजन किया गया है ये कहाँ पर किया गया है, फूड कॉन्क्लेव 2023, ठीक है। हाँ जी, फूड कॉन्क्लेव 2023 कर्नाटका है, तेलंगाना है, तमिलनाडु है या फिर मैं बात करूँ Andhra Pradesh. Food conclave, food conclave almost जितने लोगों का आंसर आ रहा है सबका टोटल गलत, सिवाय एक दो दो चार बच्चों को छोड़ के टोटल गलत है। बेटा अब भी मौका हम तुमको दे रहे हैं, सुधार लो। जिनका आंसर आ रहा है ना, जो लोग आंसर कर रहे हैं, एक मौका सबको मिलता है, एक मौका मैम हमें भी मिलना चाहिए। चलो फूड कॉन्क्लेव, फिर एक मौका दिया कि सुधार लो, कोई बात नहीं, नहीं सुधार रहे तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। तेलंगाना बिल्कुल ठीक है दस परसेंट के साथ। कर्नाटका किसने आंसर दिया, इधर आओ कर्नाटका वालों, कब तुमको पढ़ाएं हम फूड कॉन्क्लेव कर्नाटक, बेटा तेलंगाना पढ़ाएं हम तुमको, बोले हैं, ठीक है। चलिए तो पहले पर जो है वो है विजय, सेकंड पर है निमिषा, फिर लेफ्टिनेंट है, फिर शमिता है और फिर शगुन है, है ना। चलो भाई चलो चलो चलो, तेलंगाना बिल्कुल ठीक है, है ना। फूड कॉन्क्लेव 2023 तेलंगाना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को किस देश के राष्ट्रपति आंद्रेज डूडा द्वारा अपने सबसे पुराने और सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of the white eagle से सम्मानित किया गया है? The order of white eagle, ठीक है, हाँ जी, the order of white eagle Saudi Arab है, अफगानिस्तान है, यूएई है या फिर पोलैंड है। ये कहाँ का हाईएस्ट अवार्ड है जो कि दिया गया है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को? ठीक है, कहाँ का हाईएस्ट अवार्ड है जो कि दिया गया है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को? तो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को किस देश के राष्ट्रपति आंद्रेज डूडा द्वारा अपने सबसे पुराने सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो आंसर हमारा क्या बनेगा? पोलैंड। ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है, जिनका आंसर आ रहा है पोलैंड। ठीक है, सुविज्ञा है, श्रेया है, हर्ष है, विदुषी है, प्रेम है, इसके अलावा निम्मी है, नेहा है, शमिता है, ठीक है, आंचल है, विजय है। ऑलमोस्ट सभी का आंसर जो है वो ठीक आया इस वाले क्वेश्चन में। पढ़ना पड़ेगा कि आप आंसर ऐसे ही कर देंगे बिना पढ़े? चलो हाँ, मेरे को ब्लॉक किया क्या, मेरा नाम नहीं आ रहा? बेटा पूरे टाइम स्क्रीन पर है, स्क्रीन से हटते तक नहीं है, तो ब्लॉक किसी को कैसे कर सकते हैं भला, सोचो। चलिए तो क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। मैरी लेबॉन क्रिकेट क्लब की आजीवन सदस्यता पाने वाले पांच भारतीय क्रिकेटरों में युवराज सिंह है, सुरेश रैना है, पूर्व महिला राष्ट्रीय कप्तान मिताली राज और दिग्गज झूलन गोस्वामी है। एक पर्सन बच गया, उस पर्सन का नाम आपको बताना है, है ना। एक पर्सन इस क्वेश्चन में बच गया और उस पर्सन का नाम आपको बताना है, और वो कौन हो जाएंगे? तो ये हो जाते हैं M S Dhoni. Six eight sixty eight percent के साथ एम एस धोनी। पहले पर सुविज्ञा है, दूसरे पर राहुल है, थर्ड पर नेहा है, फोर्थ पर हर्ष है, फिफ्थ पर प्रेम है, सिक्स पर विजय है, सेवन्थ पर श्रेया है, आठ पर दीपक है, नौ पर आजाद है और टेंथ पर जो है वो है तेजस्विनी। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है गजोत्सव का जो आयोजन किया गया ये कहाँ पर किया गया है? ठीक है, अगर हम बात करें गजोत्सव तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गजोत्सव का उद्घाटन किया है 2023। और ये जो गजोत्सव है, ठीक है, हाँ जी, ये कहाँ पर मनाया गया है? असम में है, केरला में है, मध्य प्रदेश में है या फिर उत्तर प्रदेश में है? काजीरंगा नेशनल पार्क आपको जहाँ पर देखने को मिले आप आंसर लगा सकते हैं। और मैम काजीरंगा हमको कहाँ पर मिलेगा? ये मिलेगा हमें असम में, ठीक, जहाँ पर आपको मिलेगा काजीरंगा। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नाइन जीरो नाइन्टी परसेंट के साथ। बहुत लंबे समय बाद नाइन्टी परसेंट आया है, ठीक है। त्रिपाठी सिंह है, गुफा है। चलिए छोड़िए, अगला क्वेश्चन देखिए, जो होता है वो ठीक होता है। वैसे गजमित्र की अगर मैं बात करूं तो जो है ना। जब हम गजमित्र की बात करते हैं तो गजमित्र आपका कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो ये वेस्ट बंगाल ने, है ना, गजमित्र वेस्ट बंगाल ने। एक्चुअल में हम लोग 12 अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। भारत को किस संयुक्त राष्ट्र आयोग का सदस्य चुना गया है? आ, इस क्वेश्चन का आंसर करें आप सारे के सारे, मैं इसमें पोल लगा देती हूँ। हालांकि ये क्वेश्चन मैंने डिटेल में समझाया हुआ है, मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। हाँ देखो ध्यान से देखो, भारत को किस संयुक्त राष्ट्र आयोग का सदस्य चुना गया है? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, यूनाइटेड नेशन स्टैटिस्टिकल कमीशन है, United Nation Economic and Social Council है, या फिर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है। ठीक है, आपने इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के बारे में पढ़ा होगा, उसी का ये एक पार्ट है, है ना, उसी के अंदर ये डिटेल में चला जाएगा, तो ये बन जाएगा United Nation Statistical Commission. Option हमारा बी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। ठीक है, ऑप्शन आपका क्या बनेगा भाई? बी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है, फोर वन फोर्टी वन परसेंट के साथ। ठीक है, फोर वन फोर्टी वन परसेंट के साथ। अगला क्वेश्चन देखिएगा भाई, क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि सीएम दी योगशाला का संयुक्त रूप से शुभारंभ किया गया है, ये किस किस के द्वारा किया गया है? सीएम दी योगशाला, आप योग करें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ठीक है, तो सीएम दी योगशाला इसका उद्घाटन किया गया है किसके द्वारा? तो भाई अरविंद केजरीवाल और किसके द्वारा? भगवंत मान साहब के द्वारा। ठीक है, अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान साहब के द्वारा। तो ऑप्शन हमारा क्या बनेगा भाई? डी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान। केवल टू वन ट्वेंटी वन परसेंट का आंसर ठीक है, बाकी सबका आंसर गलत है, है ना। केवल और केवल टू वन ट्वेंटी वन परसेंट का आंसर ठीक है, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखिएगा बेटा, इस क्वेश्चन का आंसर करें। ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे कह रहा है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 8 अप्रैल 2023 को असम के तेजपुर एयरफोर्स स्टेशन पर सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान से उड़ान भरी है। द्रौपदी मुर्मू इस तरीके की उड़ान भरने वाली राष्ट्रपति बनी है, कौन से नंबर की? फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है या फिर फोर्थ है? एक तो एपीजे अब्दुल कलाम थे, ठीक है, एक तो एपीजे अब्दुल कलाम थे और एक का नाम आपको याद रखना है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। तो इन दोनों के बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ये थर्ड बनेंगी, ठीक है, ये थर्ड बनेंगी। तो आंसर हमारा क्या बनेगा? ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, थर्ड। Three eight thirty eight percent. Fourth किसने आंसर दिया बेटा? फोर्थ किसने दिया और फोर्थ कैसे आंसर आया? सुविज्ञा है, निमिषा है, विजय है, अमृत है, सौरभ है, कमला है, अंजलि है, संजय है, श्रेया है और अंशु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर एट फोर्टी एट। अच्छा ये बताओ, ये जो जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र है ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? ठीक है, लुप्त प्राय एशियाई राजा गिद्ध के लिए एक अत्याधुनिक जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में महाराजगंज। ठीक है, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में महाराजगंज बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है। मैं एक बार आप लोगों की ओवरऑल रैंकिंग देख लेती हूँ, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, प्लीज़ एक बार आप उन्हें क्या कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें क्या हो जाते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें जो है ये ज़्यादा हो जाएंगे। मैं ओवरऑल रैंकिंग भी आपको दिखा देती हूँ, लेकिन ओवरऑल से पहले मैं आपको कुछ और दिखाना चाहती हूँ, एक बार आप देखिएगा ज़रा। ये अपना यूट्यूब चैनल है SSC Wallah, एक सेकेंड का समय दीजिएगा बस मुझे। यूट्यूब चैनल भाई मुश्किल है, है ना, एक सेकेंड रुकिएगा। SSC Wallah है ना, SSC Wallah, अरे ये क्या हो गया, ये कोई और चैनल है क्या? एक सेकेंड, यूट्यूब SSC Wallah है ना, ये चल रही है हमारी क्लास इस समय करंट अफेयर की, ठीक। इसमें ये जो SSC Wallah चैनल है, यहीं पर आप लोगों के लिए एक छोटा सा सरप्राइज़ है, आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। मतलब अगर आप लोग को बिल्कुल फ्री समय हो तो उस समय आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। ये निश्चय 3.0, ठीक है, निश्चय 3.0, ठीक है, इसका जो ओरिएंटेशन सेशन जो है वो आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से इसका वो भी लगा होगा एक इवेंट भी, शायद मेरे ख्याल से मैंने इवेंट ही खोला था, ठीक है। 15 मई यानी कि कल, ठीक है, 15 मई शाम साढ़े सात बजे, तो ठीक है, 15 मई को शाम साढ़े सात बजे भी आप क्या करेंगे, आप इस सेशन को ज्वाइन करेंगे। और मेरे ख्याल से अगर जो आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक बार सेशन को ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गया निश्चय 3.0 कि आपको शाम साढ़े सात बजे जुड़ना है। अब एक छोटा सा काम आप सभी को और करना है, मेरे जस्ट बाद आप लोगों की क्लास है सर की, ठीक है। एक तो ये बोर्ड हैंग हो रहा है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। हाँ, मेरे जस्ट बाद सर की क्लास है, मतलब लाइक दस बजे। तो आज आप लोगों को सर के सेशन को भी क्या करना है, सर के सेशन को भी ज्वाइन करना है, ठीक है। दस बजे मैथ का सेशन है, एक बार लेकर देखिएगा। और उसके बाद फिर नमन सर की क्लास है शाम चार बजे। बाकी हम लोग मिलेंगे कब, हम लोग मिलेंगे कल सुबह साढ़े कल सुबह सात बजे, है ना, कल सुबह सात बजे। आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं। ओवरऑल रैंकिंग अगर मैं देखना चाहूँ तो शायद मे भी इसमें दिखाई दे, है ना। ओवरऑल मैं भूल गई कहाँ से दिखेगा। अच्छा, इसका आंसर देने के बाद ओवरऑल देख सकते हैं ना, यहाँ से देख सकते हैं ओवरऑल, ठीक है। श्रेया ओवरऑल जो है वो पहले पर है, सुविज्ञा सेकंड पर है, विजय थर्ड पर है, गौतम फोर्थ पर है, कमला फिफ्थ पर है, तेजस्विनी, अंजलि, प्रेम, जूही, अमृत, रीना रानी, दीपक, हर्ष, नेत्रपाल, विदुषी। लास्ट को एक बार देख लेते हैं, लास्ट में कौन है। लास्ट में जो है वो है शुभम यादव, ठीक है। तो ये आपको मैंने ओवरऑल भी दिखा दिया। बाकी आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं ना। Thank you so much, bye bye और बेस्ट ऑफ लक।